देखिए, जो हमारी पिछली क्लास थी उसके अंदर में हमने बेसिक जो वेव फ्रंट था उसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया था। वेव ऑप्टिक्स जो हमारा शुरू हो चुका था उसके अंदर में आज जो हम बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर बात करेंगे, जो कि आपके आगे जैसे यंग डबल स्लिट जो एक्सपेरिमेंट है उसके बारे में आप लोगों ने देखा होगा कि वहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आज का जो टॉपिक रहेगा बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, कैसे आप लोग के माइंड मैपिंग होती है कि क्या हमारे पास में इंटरफेरेंस होता है, क्या हमारे पास में कंस्ट्रक्टिव होता है और क्या हमारे पास में डिस्ट्रक्टिव जो इंटरफेरेंस होते हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्या क्या उनकी सफिशिएंट कंडीशंस होती हैं, जो कंडीशन है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किस आ, क्या हमारे पास में फेज डिफरेंस होता है, क्या हमारे पास में पाथ डिफरेंस होता है। तो आज जब आप क्लास को एंड करेंगे ना, उस टाइम के आपके माइंड के अंदर में क्रिस्टल क्लियरिटी हो जाएगी इस टॉपिक को लेकर। चलिए मैं बात करता हूँ सुपरपोजिशन को लेकर। सुपरपोजिशन बहुत इंपॉर्टेंट होगा जब हम साउंड पढ़ेंगे, जैसे आज भी आप लोगों को बताया गया था कि साउंड का भी बहुत इंपॉर्टेंट आप लोगों के चैप्टर आता है। तो पहला जो इसके अंदर में हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे मैं सुपरपोजिशन को लेकर। देखिए, सुपरपोजिशन का मतलब ये होता है कि एक कोई भी पॉइंट आप लोगों ने भाई कंसिडर कर लिया। Let us suppose मेरे पास में ये एक स्क्रीन रखी हुई है और यहां पर दो अलग अलग वेव्स आ रही हैं। ये मान लो एक वेव यहां से आ रही है, ये यहां पर बना दी भाई मैंने वेव, आप लोग समझ पा रहे होंगे कि मैं वेव किसको डिफाइन कर रहा हूं यहां पर, ठीक है। दूसरी वेव की मैं बात करूं तो दूसरी वेव यहां से इस पर्टिकुलर पॉइंट से इसके ऊपर में इंसिडेंट हो रही है, ये मान लो यहां पर आ रही है, ठीक है। फेज डिफरेंस वगैरह के बारे में भी आप सबको पता है। Let us suppose ये पॉइंट यहां पर मेरे पास में इंसिडेंट हुआ इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, सेम फेज के यहां पर हुए। मान लो ये मेरे पास में जीरो था, ये मेरे पास में पाई है, ये मेरे पास में टू, ये मेरे पास में टू पाई हो गया, थ्री पाई हो गया, ये मेरे पास में फोर पाई हो गया, फाइव और ये सिक्स, सिक्स पाई मेरे पास में इसका फेज है। ओके, टोटल जो ये वेव मेरे पास आ रही थी और इसका भी कोई ना कोई फेज बना होगा, एक दो तीन चार पांच छह सात, तो यहाँ यहाँ पर मेरे पास में जो आ रहा हूँ सात पाई की मेरे पास में वेव आ रही है। ओके, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर जब ये इंसिडेंट होती है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर जब इंसिडेंट होगी तो आपको ये देखना पड़ेगा कि यहां पर मेरे पास में एक ब्राइट स्पॉट बन रहा है या फिर मेरे पास में एक डार्क स्पॉट बन रहा है। तो जब दो वेव्स आपस में मिक्सअप होती है ना, तो वहां पे हमें उसको जो प्रिंसिपल यूज करना पड़ता है वो हमें यूज करना पड़ता है उसका सुपरपोजिशन प्रिंसिपल का हम यूज करते हैं। तो सुपरपोजिशन प्रिंसिपल ये कहता है कि जहां पर हमारी वेव बन रही है ना, अगर इसका एम्पलीट्यूड, पहली वाली वेव का जो एम्पलीट्यूड है मेरे पास में, अगर मैं इसको मान लो ए वन है एम्पलीट्यूड, आप सबको समझ में आता है कि किसके एम्पलीट्यूड क्या होता है। दूसरा यहां पर मैं इस वेव की बात करूं तो ये वेव का अगर एम्पलीट्यूड मेरे पास में ए टू है, ठीक है ना, तो यहां पर जो इनके जो मैग्नीट्यूड जुड़ेंगे, यानी कि जो वेव यहां पर जुड़ेगी हर पॉइंट पर यही मैग्नीट्यूड बना होगा, क्योंकि मैंने कहा था कि सिंपल हार्मोनिक मोशन की जो वेव्स होती हैं उनके हमेशा एम्पलीट्यूड क्या रहते हैं, कांस्टेंट रहेंगे। तो ये थ्रू आउट हमारे पास में क्या रहने वाली, कांस्टेंट रहने वाली है। तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पर जब ये हमारे पास में मिलेंगी तो इसका जो हमें एम्पलीट्यूड निकालना पड़ेगा, जो फाइनल यहां पर वेव मिक्सअप होगी तो उसका जो एम्पलीट्यूड निकलेगा उसको आप हमेशा रिप्रेजेंट करेंगे वाई से।
ठीक है। और फिर उसको जो निकाला जाएगा इसका वेक्टर सम निकाला जाएगा, y का जो फाइनल हमारे पास में वेव बनने वाली, हम अगले टॉपिक के अंदर में उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो वो होगा हमारे पास में y1 यानी कि पहले वाले का जो एम्पलीट्यूड होगा उसका वेक्टर सम प्लस में y2 यानी कि इसका जो वैल्यू रही होगी इन दोनों के एम्पलीट्यूड के हमारे पास में वेक्टर सम बनकर चलता है, ठीक है। आप इसको y1 मान लो, y2 मान लो, जो भी आपकी मर्जी हो। जनरलाइज हम बोलेंगे कि पहले का एम्पलीट्यूड यानी कि पहली जो वेव आ रही है उसके जो आ, हमारे पास में सिंपल हार्मोनिक मोशन का जो एम्पलीट्यूड रहा होगा उसका हमारे वेक्टर सम करना है। दूसरी जो वेव मेरे पास में आ रही है उसका हमें वेक्टर सम करना है, ठीक है। वेक्टर सम आप सबको करना भी आता होगा, मैंने जो कूलम्ब्स लॉ था वहां पर आप लोगों को समझाया भी है कि किसी का भी आपको रिजल्टेंट निकालना होता है। अगर दो वेव्स हमारे पास में रिजल्टेंट आ रही हैं यानी कि दोनों वेव के जुड़ने से हमारे पास में कोई एक वैल्यू आ रही है, दो वेक्टर जब जुड़ते हैं तो उसका रिजल्टेंट निकालने का तरीका यह होता है कि आपको रिजल्टेंट, ये इसका मैग्नीट्यूड की बात करते हैं तो ये हमेशा इक्वल होता है फर्स्ट के यानी कि y1 के स्क्वायर के प्लस y2 के स्क्वायर के plus twice of y1 into में y2। ये आपका फाइनल रिजल्ट बन के आता है। अगर कोई आप लोगों से ये पूछ ले कि ये जो दो वेव्स हैं यहां पर आकर इंसिडेंट हुई है तो मुझे ये बताओ कि इनका जो फाइनल एम्पलीट्यूड बनेगा वो कितना बनेगा, ठीक है। अब इसके अंदर में देखो क्वेश्चन क्या बनने वाला आप लोग के पास में, कि मैंने कहा कि जो पहली वेव है वो मान लो मेरे पास में जो पहली वेव है उसका एम्पलीट्यूड फोर था और दूसरी जो वेव है उसका एम्पलीट्यूड मान लो मेरे पास में है फाइव है भाई, ठीक है, ये फाइव है और दोनों जो वेव आ रही है उनके अंदर में फेज डिफरेंस है वो मेरे पास में, ये थोड़ा सा इसके अंदर में एडिट और करना भाई, ये कोस थीटा और जुड़ता है इसके साथ में, जो एंगल होता है ना दो वेव्स के बीच में उसको भी यहाँ पे हमें ऐड करके चलना होता है। तो कोस थीटा वहां पर लिखेंगे और इन दोनों के बीच में एंगल आप लोग को दे दिया गया जीरो है, ठीक है। अब किसी का दिमाग यहां पर यह भी चलना चाहिए कि ठीक है यहां पर मैं इंटेंसिटी की बात कर रहा हूं तो इंटेंसिटी का आप लोग को फॉर्मूला पता है कि ये हमेशा एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के बराबर होती है, ये तो आप लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। अगर मैं यहां पर बात करूं इस चीज को लेकर तो ये मेरे पास में ए स्क्वायर हो गया। अब आप लोगों के पास में दो वेव यहां पर दे दी गई जिनका एम्पलीट्यूड जो मैंने यहां पर दिया है, एक मेरे पास में फोर है और एक मेरे पास में फाइव है। तो यहां पर जब जुड़ेंगी तो मुझे यह बताना पड़ेगा कि इन दोनों का फाइनल जो मेरे पास में एम्पलीट्यूड आने वाला है वो कितना बनेगा। तो आप लोग ध्यान रखना जब भी हम इंटेंसिटी की बात करते हैं, यहां पे मैंने उसके एम्पलीट्यूड के बारे में बात करी है, यहां पर जब हम इंटेंसिटी की बात करेंगे तो इन दोनों का जो फाइनल रिजल्ट आएगा हमारे पास में उसको आप इक्वेट कर देंगे, ठीक है। उसके ऊपर क्या कर देंगे हम स्क्वायर कर देते हैं। जैसे मैं बात करूं कि ये वेव मेरे पास में एम्पलीट्यूड वन है तो इसकी टोटल जो इंटेंसिटी बनेगी that will be equal to directly proportional to A one का स्क्वायर प्लस में ए टू का स्क्वायर और इसका आपका सॉरी ए वन प्लस में ए टू और इसका होल स्क्वायर आप लोग को कर देना, ठीक है। यानी कि पहले का एम्पलीट्यूड जोड़ेंगे, दूसरा का एम्पलीट्यूड जोड़ेंगे और उस पूरे का क्या कर देना आप लोगों को स्क्वायर कर देना, ठीक है। ये मैंने वेक्टर सम करने के लिए बताया, ये मैंने आपको इंटेंसिटी कैलकुलेट करने के लिए बताया। इन दोनों का आपस में मिक्सअप मत करना, ये मेरे पास में फाइनल रिजल्टेंट निकालने के लिए बोलते हैं, तब आप लोग ये यूज करेंगे। और जब इंटेंसिटी के लिए आप लोग को बोला जाए तो आप इस फॉर्मूले के थ्रू डायरेक्टली उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे यहां पर आप लोग को बोल दिया गया कि मेरा इसका एक का एक एम्पलीट्यूड फोर है, दूसरे का मेरे पास में फाइव है, तो पहली वेव जब यहां पर इंसिडेंट हो रही तो उसकी जो मेरे पास में इंटेंसिटी होगी that will be sixteen.
दूसरे की जब वेव आ रही होगी तो इसका मेरे पास में टोटल कितने वाला है, 25 होने वाला है। अब अगर आप लोगों ने ये फॉर्मूला नहीं पढ़ रखा होता और आप लोगों से ये पूछ लिया जाता कि भाई इसका रिजल्टेंट वेक्टर के रिजल्टेंट इंटेंसिटी कितनी होगी, तो रिजल्टेंट इंटेंसिटी आप निकालते कैसे, आप दोनों इनको क्या कर देते, अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ रहा होता होता तो ये क्या करते 6 5 11 2 1 3 और 4, यानी कि 41 आप निकाल के मेरे को दे देते और एग्जाम के अंदर में ये आंसर भी वहां पर आप लोगों को मिलने वाला था। ठीक है, अगर यहां पर आप लोगों ने सही से पढ़ा है तो आपका आंसर कितना आना चाहिए, फोर प्लस फाइव, यानी कि दोनों का जुड़ेगा एम्पलीट्यूड, और इसका आप लोगों को क्या कर देना स्क्वायर, यानी कि नाइन का square that will be eighty one, यहां पर 81 आप लोगों को मिलने वाला है। ठीक है, तो ये सुपरपोजिशन बोलती है, ये सुपरपोजिशन का जो बेसिक प्रिंसिपल है वो आप लोगों को यहां पर ध्यान में रखना चाहिए भाई। ठीक है, अब चलो इसके अंदर में हम आगे डिस्कस करते हैं और आगे हमारे पास में जो आएगी कि सोर्सेज जो हमारे पास में होते हैं कि किन सोर्सेज का हमें जोड़ना होता है, क्या हमारे पास में कैसे कैसे सोर्सेज को हम यूज कर सकते हैं। तो इसके अंदर में हमें दो तरह के सोर्सेज के बारे में पता होना चाहिए कि जब ये लाइट यहां पर पड़ रही है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर ये लाइट इंसिडेंट हो रही है, तो हमें वहां पर जो है दो तरह के सोर्सेज मिल सकते हैं। अगर ये मेरे पास में दो सोर्सेज हैं, या तो ये कैसे हो सकते हैं, या तो मेरे पास में ये हो सकते हैं इनकंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट हो सकते हैं, या फिर मेरे पास में कंसिस्टेंट होते हैं। अब कंसिस्टेंट का मतलब आप समझने की कोशिश करना कि कोई मेरे पास में स्क्रीन है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर ये वेव्स आपस में मिक्सअप हो रही हैं और मिक्सअप होने के बाद में कंटिन्यूअसली कंटिन्यूअसली मेरे पास में क्या दे रही है, या तो डार्क स्पॉट दे रही है या फिर मेरे पास में एक ब्राइट स्पॉट दे रही है। क्या, क्या वर्ड यूज किया मैंने, कंटिन्यूअसली, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि एक एवरेज वैल्यू आपको हमेशा वहां पर दिख रही है कि भाई आपको ब्राइट है तो कभी थोड़ा बहुत हल्का डार्क दिख रहा है, कभी आप लोगों को ब्राइट दिख रहा है, तो ऐसे सोर्सेज का हमें यूज नहीं करना होता। तो कंसिस्टेंट सोर्सेज का मतलब होता है कि आप अगर उसका डार्क स्पॉट आप लोग यहां पर देख पा रहे हैं तो हमेशा आप लोगों को दो लाइट वहां पर आ रही है, तो आपको कंसिस्टेंट सोर्स तब कहेंगे कंटिन्यूअसली वो वहां पर डार्क स्पॉट बना रही है। लेकिन अगर वहां पर जो दो लाइट आ रही है और हमेशा ब्राइट सोर्स ही बना रही है तो आप कहेंगे कि तब भी वो मेरे पास में क्या है, इन सॉरी कंसिस्टेंट सोर्स है। अब बात आई कि इनकंसिस्टेंट सोर्स कैसे होता है, तो इनकंसिस्टेंट सोर्सेज के बारे में बात करें तो मान लो मेरे पास में दो वेव्स हैं भाई, ये मेरे पास में दो वेव हो गई है, इस तरह से आप लोगों के पास में आई, और दूसरी वेव है तो वो मेरे पास में आई कुछ इस तरह से, यहां से शुरू हुई और ये मेरे पास में वेव ऐसे आकर यहां पर मिक्सअप हो गई। इस पर्टिकुलर पॉइंट पर ये मीट होती है और मुझे ये पूरा स्क्रीन बहुत पास पास में है, मैंने इसको थोड़ा सा दूर रिप्रेजेंट किया। अब यहां पर मेरे को बात बताओ, ये थोड़ा सा इसको ऊपर की तरफ में कर देते हैं, इसका एक और वेव यहां पर डाल देते हैं, ये मेरे पास में आ गई। अब यहां पर आप देखेंगे तो कोई भी एक रैंडमाइज, यहां पर कोई हमारे पास में फिक्स नहीं है इसका पैटर्न। कभी तो क्या हो रहा है कि यहां पर इसका मिनिमम है, यहां पर इसका क्या आ रहा है, मैक्सिमम आ रहा है, कभी इसका मैक्सिमम मिनिमम आ रहा है तो कभी इसका मैक्सिमम आ रहा है, ठीक है। उसी, उसी तरह से इस पर्टिकुलर पॉइंट पर जाएंगे, कभी इसका मैक्सिमम है, कभी इसका मिनिमम है। ऐसे वैल्यूज क्या हो रही है, आप देखेंगे कि ये जो वैल्यू यहाँ पर जीरो आई है, मैक्सिमम आ गई, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर जाएंगे, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर इसकी जीरो है और यहाँ पर थोड़ी सी इसकी वैल्यू है। तो यहाँ इस केस के अंदर में आपको एक कंटिन्यूसली जो है ना, ना तो ब्राइट मिलने वाला है ना आपको डार्क मिलने वाला है, यानी कि जो लाइट है आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ क्या दिखेगी, वहां पर एक इस पर्टिकुलर पॉइंट पर एक एवरेज वैल्यू दिखेगी, जो कि अगर इस वेव को आप कंसिस्टेंट करके देखेंगे तो इसका जो वेव है कुछ इस तरह का मिलने वाला है। यानी कि कभी तो आपको क्या दिखेगा, बहुत ज्यादा ब्राइट दिखना शुरू हो जाएगा, कभी आपको क्या दिखेगा, बहुत कम दिखना शुरू हो जाएगा, कभी आपको फिर ज्यादा दिखाई देना शुरू कर देगा, ठीक है। तो ऐसे सोर्सेज का हमें यूज नहीं करना होता है। ऐसे सोर्सेज को हम क्या बोलते हैं कि ये मेरे पास में क्या है, इनकंसिस्टेंट सोर्स है भाई। क्यों इनकंसिस्टेंट है? क्योंकि इसकी जो आप फाइनल रिजल्ट देख रहे हैं ना, तो वो आप लोग को मिल रहा है कि कभी मैक्सिमम है कभी मिनिमम, कभी मैक्सिमम कभी मिनिमम है, कोई आप लोग के पर्टिकुलर सीक्वेंस के अंदर में नहीं मिल रहा है, ठीक है। चलिए मैं बात करता हूं दूसरे सोर्स के बारे में, कंसिस्टेंट सोर्स के बारे में। अब इन दोनों के बीच में आप डिफरेंस मेरे को बताएंगे, खुद बताएंगे, देखना भी। ये मेरे पास में एक वेव है, ये एक वेव मैंने बना दी है भाई, यहां से यहां तक गई है। दूसरी वेव मैंने यहां पर बनाई है जो कि ये इस तरह की वेव मैंने बनाई है, यहां से शुरू होती है, ये खत्म, ये फिर दूसरा वेव फ्रंट, ये दूसरा, और यहां पर आ गई है, ठीक है। इस केस के अंदर में मेरे को ये बताओ कि यहां पर इस पर्टिकुलर केस के अंदर में ये इस वेव का क्या है, क्रस्ट है, इस वेव का ये क्या है, क्रस्ट है। तो दोनों जब आप देखेंगे तो यहां पर आप लोग को क्या मिलने वाला है, जब इसको निकाल के देखेंगे तो इसका एम्पलीट्यूड ऐसे बढ़ के मिलेगा आप लोगों को। क्यों मिलेगा? क्योंकि अभी मैंने जस्ट आपको बताया कि इसकी इंटेंसिटी के ऊपर में काम कर रहे होंगे तो एम्पलीट्यूड तो उनके जुड़ेंगे, ठीक है ना, एम्पलीट्यूड तो उनके जुड़ेंगे, लेकिन जब इंटेंसिटी की बात कर दी जाती है तो इंटेंसिटी क्या होती है, that will be A one plus में ए टू और उस पूरे का होल स्क्वायर, यही तो होता है, ठीक है। तो यहां पर आप लोग देखेंगे कि क्रस्ट जब क्रस्ट के नीचे आ रहा है, ठीक है, थ्रू आउट जहां से ये चलना शुरू हुआ था वहीं से हमारी वेव ये शुरू हुई, यानी इसका क्रस्ट इसके नीचे आ रहा है, ठीक है, तो आप लोग को बढ़कर मिलेगी। उसी तरह से जो इसका ट्रफ आ रहा है, ट्रफ भी क्या हो रहा है, एक दूसरे के जहां से शुरू हुआ था, यानी कि कोई भी हमारे पास में फेज का डिफरेंस नहीं आ रहा है। फेज यानी कि यहां पर इस पर्टिकुलर पॉइंट के अंदर में इसके ऊपर में जीरो फेज थी, यहां पर भी इस वेव की जीरो फेज थी। इस पर्टिकुलर पॉइंट पर जाएंगे तो यहां पर आपको पाई फेज मिल रही है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर जाएंगे तो पाई फेज मिल रही है, इस पॉइंट पर जाएंगे तो टू पाई मिल रहा है, और इस पॉइंट पर जा रहे हैं तो आपको क्या मिल रहा है, यहां पर भी टू पाई मिल रहा है। ऐसे ये थ्री पाई, फोर पाई और ये आगे ऐसे बढ़ता हुआ हमारे पास में फाइव पाई तक पहुंच रहा है, ठीक है। तो ये मेरे पास में क्या हो गई है, आप लोग देख रहे हैं कि जो फेज इस ऊपर वाले सोर्स की है वही फेज मेरे पास में किसकी है, नीचे वाले सोर्सेज की है, और जब ये एक दूसरे से मिल रही है तो यहां पर मेरे पास में क्या बना रही है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर क्या बनाएंगे, ट्रफ बनाएंगे, जो कि पहले के एम्पलीट्यूड के, अगर ये मेरे पास में ए वन है, ये मेरे पास में ए टू मैग्नीट्यूड है, तो इनका मैग्नीट्यूड इससे क्या मिलने वाला है, ज्यादा मिलेगा। और डिनोमिनेटर में जब इसकी क्रस्ट ट्रफ की बात करूंगा तो इसका भी मेरे पास में एम्पलीट्यूड ज्यादा मिलेगा। यानी कि आप देख पा रहे हैं कि जब एक का क्रस्ट दूसरे के क्रस्ट के ऊपर आ रहा है तो और दूसरे का ट्रफ दूसरे के ट्रफ के नीचे आ रहा है, मतलब ट्रफ के ट्रफ ऊपर आ रहा है और क्रस्ट के क्रस्ट ऊपर आ रहा है, तो आप देख रहे हैं कि वहां पर एम्पलीट्यूड क्या मिल रहा है मेरे को, बढ़ के मिल रहा है। इसी तरह से जब ये वेव चलती रहेगी तो आप लोग देखेंगे कि कंटिन्यूअसली इसी तरह का वेव फ्रंट आप लोग को मिलने वाला है। तो आप यहां से मेरे को बताओ कि कौन सा मेरे पास में कंसिस्टेंट है और कौन सा इनकंसिस्टेंट है। तो पहले वाले को देख के आप बता रहे हैं कि मेरे पास में लाइट जो है कभी ज्यादा आ रही है, कभी मेरे पास में कम आ रही है, ठीक है। अभी दूसरा सिनेरियो यहां पर हम कंसिडर करते हैं कि मान लो मेरे पास में जो वेव आई थी, यहां पर जो मेरे पास में वेव इंसिडेंट हुई है, उनके ट्रफ के ट्रफ और क्रस्ट के क्रस्ट, ये तो आप लोगों ने इसके इसके अंदर में पढ़ लिया। अब ऐसा कर दें कि ये मेरे पास में वेव थी और ये ऐसे चली भाई यहां से, और दूसरी वेव जो थी वो कुछ इस तरह से चली है, ये क्यों पढ़ा रहे हैं? ये इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि भाई अभी जो आप लोगों के पास में आने वाला है ना इंटरफेरेंस, वो यहीं से गुजर के चलेगा। ये आप लोगों ने पढ़ा, ये मेरे पास में ऐसे आ गई। अब बताओ मेरे को कि इसका फाइनल वेव फ्रंट मेरे पास में कैसे बनने वाला है। तो यहां पर आप लोग इसके अंदर में देखेंगे तो इसका ट्रफ, इसका क्रस्ट जो है वो इसके ट्रफ ये नीचे आ गया, यानी कि एक का एम्पलीट्यूड ऊपर है और एक का एम्पलीट्यूड नीचे है, यानी कि ये प्लस है ए है, ये मेरे पास में माइनस ए है, तो दोनों जुड़ेंगे, एम्पलीट्यूड तो दोनों के जुड़ेंगे, लेकिन जो इंटेंसिटी की बात करूंगा तो उसका स्क्वायर हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि अगर मैं दोनों को इक्वेट कर दूं तो ये मेरे पास में ए माइनस ए दोनों के इक्वल मान लूं मैं, तो मेरे पास में ए माइनस ए आ गया, यानी कि रिजल्टेंट जो मेरे पास में इसकी इंटेंसिटी बनने वाली है वो क्या बनेगी, थ्रू आउट मेरे पास में किसी भी पॉइंट पर देख लो, यहां पर देख लो, इस पॉइंट पर देख लो तो क्या मिलेगा, यहां पर भी जीरो मिलेगा, इस पॉइंट पर भी देखोगे तो भी मुझे क्या मिलने वाला है, यहां पर भी देखोगे तो मुझे हमेशा जीरो ही इसकी इंटेंसिटी मिलने वाली, जीरो इसका रिजल्टेंट मिलने वाला है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि थ्रू आउट यहां पर मेरे पास में जो वैल्यू बनने वाली है, यानी कि जो इसका ग्राफ बनने वाला है that is flat, यानी कि थ्रू आउट इसकी जो वैल्यू है मेरे पास में जीरो बनी रहेगी। तो आप बताओ मेरे को क्या ये मेरे पास में, क्या मेरे पास में जो वैल्यू है जहां इन सोर्सेज को, ये मेरे पास में फर्स्ट सोर्स है, ये मेरे पास में सेकंड सोर्स है और ये मेरे पास में थर्ड वेव फ्रंट है, तीन वेव मैंने आप लोगों के साथ में बात करी है, तो कौन कौन से इसके अंदर में कंसिस्टेंट है। तो बिल्कुल आप लोगों ने जवाब दिया कि भाई मेरे पास में पहली तो इनकंसिस्टेंट है क्योंकि मेरे पास में इसका वेव फ्रंट है उसका कोई एक पर्टिकुलर मेरे पास में सीक्वेंस नहीं है, पर्टिकुलर तरीका नहीं है कि कहीं पर वो मैक्सिमा दे रहा है कहीं पर मिनिमम दे रहा है। लेकिन इस केस को जब आपने पढ़ाया तो यहां पे आपने देखा कि जो मिनिमम, जहां पर मिनिमम है वहां ये इस तरह का बन रहा है हमेशा, थ्रू आउट मुझे एक पर्टिकुलर सीक्वेंस ही मिल रही है। तीसरे केस के अंदर में देखा तो जीरो मिल रही है तो मुझे जीरो मिलता जा रहा है, ठीक है। तो इसके अंदर में ब्राइट मिल रहा है तो ब्राइट मिल रहा है, जीरो मिल रहा है तो जीरो मिल रहा है। तो ऐसे सोर्सेज को हम बोलते हैं हमारे पास में कंसिस्टेंट सोर्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब कंसिस्टेंट सोर्स का ही हमारे पास में पूरे जो हम आगे की वेव ऑप्टिक्स पढ़ेंगे उसके अंदर में पूरा इसका खेल रहेगा। चलो इसके बारे में बात कर लिया आप लोगों ने। अब यहां से मेरे को एक सफिशियंट कंडीशन आप लोग खुद बता सकते हैं कि मुझे कोई कंसिस्टेंट सोर्स चाहिए तो मेरे लिए क्या सबसे पहली कंडीशन होती है। तो यहां पे आप लोगों ने एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से देखा कि ये जो वेव थी मेरे पास में, ये जो वेव थी यहां से आप लोगों ने देखा तो यहां पर भी जीरो फेज था और यहां पर भी मेरे पास में क्या हो गया, जीरो फेज हो गया। इस पर्टिकुलर पॉइंट पर देखा तो ये पाई था, ये भी पाई था, यानी कि आप थ्रू आउट इसके अंदर में देखते जा रहे हैं तो यहां पर जो फेज डिफरेंस है, जो फेज डिफरेंस है जो कि पिछली क्लास के अंदर मैं आपको बताया था, वो थ्रू आउट क्या बनता जा रहा है, वो मेरे पास में जीरो बनता जा रहा है। अब दूसरी बात, ये तो जीरो की कंडीशन की बात हो गई। अब मान लो ये वेव मैं यहां से शुरू नहीं करवाता और ये वेव मैं यहां से शुरू करवाता भाई, अब बताओ मेरे को इसकी फेज यहां पर कितनी रह गई, यहां पर मेरे पास में टू पाई रह गई है, मतलब यहां पर मैं जब शुरू करूंगा तो ये मेरे पास में जीरो हो गई है। अब ये कितनी होगी, पाई होगी इसकी, ये मेरे पास में टू पाई हो गया और यहां पर मेरे पास में थ्री पाई हो गया। ऐसे थ्रू आउट आप चलते जाएंगे। अब बताओ पहले वाले की वेव, पहले वाले के अंदर में यहां पर कितना था, टू पाई था, यहां पर मेरे पास में जीरो था, तो दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, two pi minus zero two pi.
यहां से थ्री पाई माइनस पाई कितना, two pi, four pi minus two pi, two pi, five pi minus three pi, यानी थ्रू आउट आप देख रहे हैं तो इसके अंदर में या तो मेरा फेज जो था वो मेरे पास में कितना है, जीरो है, या फिर मेरे पास में ये क्या बन रहा है, कांस्टेंट बन रहा है। तो ऐसे दो सोर्सेज जिनका हमेशा फेज डिफरेंस जीरो रहे या फिर कांस्टेंट रहे, तो ऐसे सोर्सेज को हम बोलते हैं कोहेरेंट सोर्स। ठीक है, कोहेरेंट सोर्स समझ में आया कि कोहेरेंट सोर्स ऐसे दो सोर्सेज होते हैं, मान लो दो सोर्स आपने ले लिया, एक ये सोर्स है और ये एक बल्ब ये ले लिया, दूसरा बल्ब ये ले लिया आप लोगों ने। ठीक है, तो आप लोगों ने जब देखा तो इसका फेज डिफरेंस या तो जीरो आ रहा है या मेरे पास में कांस्टेंट आ रहा है। अब मेरे को ये बताओ, क्या दुनिया के अंदर में, क्या दुनिया के अंदर में ऐसी पॉसिबिलिटी है कि दो सोर्सेज बिना फेज डिफरेंस के मिल जाए मेरे को? Answer is no, probability is zero. क्योंकि जो अगर आप लोग जब इलेक्ट्रिसिटी मैंने पढ़ाई थी तो वहां पे आप लोगों ने ध्यान दिया होगा कि जो लाइट होती है कैसे जनरेट करती है, फोटोन जो हम बात करी थी, हमने ड्यूल नेचर के बारे में बात करी थी, वहां पे हमने पढ़ाया था कि जो फोटोन होते हैं वो बेसिकली जनरेट होते हैं जब इलेक्ट्रॉन अपनी पोजीशन पर वाइब्रेट करते हैं। फिर थोड़ा सा मैं आप लोग को बता देता हूं कि मान लो ये मेरे पास में एक सोर्स है, बल्ब है इसके अंदर में, और यहां पर एक वायर है टंगस्टन का जो आप नॉर्मल यूज करते हैं। जब इसके अंदर हमने करंट पास किया तो करंट पास करते हैं तो यहां पर जो इंटरनली इसकी मैं बात कर रहा हूं तो इलेक्ट्रॉन ऐसे रिवॉल्व कर रहा होता है न्यूक्लियस के चारों तरफ में। तो जब यहां पर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा होता है, जब इसको एनर्जी देते हैं तो वो वापसी यहां पर आ जाता है इस पॉइंट पर जो बाहर उसका वैलेंस सेल होता है। फिर उसको क्या करेंगे, जैसे आप सोर्स हटाएंगे तो इसके पास में बाहर जाने का रास्ता नहीं होगा, तो वापसी क्या करेगा, ये इसी पोजीशन पर जाने की कोशिश करेगा, अपनी जो स्टेबल पोजीशन है उस पर जाने को बा, बात करेगा। जब ये अपनी स्टेबल पोजीशन पर जा रहा होगा तो जो इसको एनर्जी मिली है ना, उस एनर्जी को क्या करना चाहिए, रिलीज करना चाहता है ये। तो ये रिलीज करेगा तो वो रिलीज जो होगी वो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या रहती है, वो फ्रीक्वेंसी रहती है जिस फ्रीक्वेंसी से, जिस फ्रीक्वेंसी से ये इलेक्ट्रॉन अपनी पोजीशन से वाइब्रेट कर रहा होगा ना, तो जो फोटोन ये अपने बाहर से निकालेगा ना, उसकी भी फ्रीक्वेंसी वही रहने वाली है। यानी कि हम दो अलग अलग सोर्सेज, यानी कि एक बल्ब मैं यहां ले लूं, एक बल्ब यहां ले लूं, तो दोनों सोर्सेज के इलेक्ट्रॉन जरूरी नहीं है कि एक ही फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेट हो। इसलिए दुनिया के अंदर में कोई भी दो सोर्सेज अपने आप में कोहेरेंट नहीं हो सकते। अब नहीं हो सकते तो भाई फिर हम क्या करना चाहिए, कुछ ना कुछ तो हमें तरीका ढूंढना चाहिए। तो हमारे पास में, क्योंकि अब जब हम बात कर रहे हैं कि भाई जब भी सारे हमने फिनोमेना देखे सुपरपोजिशन के बाद, सुपरपोजिशन, ये भाई सुपरसीजन लिख दिया मैंने, सुपरपोजिशन की जब भी हम बात कर रहे हैं तो सुपरपोजिशन के अंदर में आपने देखा कि हमेशा और हमेशा मुझे दो सोर्स चाहिए, और दो सोर्स चाहिए जिनके अंदर में मुझे इंटरफेरेंस के बारे में बात करनी है, डाइफ्रैक्शन के बारे में बात करेंगे, पोलराइजेशन के बारे में बात करेंगे, तो उसके लिए तो मुझे दो सोर्सेज ऐसे चाहिए जिनकी फेज डिफरेंस या तो जीरो या फिर मेरे पास में कांस्टेंट हो, क्योंकि वही मुझे क्या कॉन्स्टेंटली या तो मैक्सिमम वैल्यू दे सकते हैं या कॉन्स्टेंटली मेरे को जीरो वैल्यू दे सकते हैं। तो इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए हमारे पास में दो तरीके होते हैं कि हम कैसे कोहेरेंट सोर्स के बारे में बात करते हैं। तो पहला चीज मेरे पास में आता है कि स्प्लिटिंग ऑफ लाइट। जो भी मेरे पास में जो लाइट आ रही होती है उनको हम क्या करते हैं, दो अलग अलग वेव्स के अंदर में स्प्लिट कर देते हैं, जहां से हमारे पास में सेम टाइप की, सेम फ्रीक्वेंसी की, सेम वेवलेंथ की लाइट हमारे पास में आ जाए। अब ये कैसे करेंगे, बहुत आसान तरीका भाई इसको भी करने का। जैसे आप लोगों ने क्या किया, एक लाइट ली मेरे पास में, ये एक लाइट लिया और इसको दो स्लिट्स के अंदर में आपने तोड़ दिया। ये सॉरी ये स्क्रीन है मेरे पास में और लाइट यहां पर सोर्स आप लोगों ने कोई कैंडल लिया या कुछ भी लिया, यहां से इसके अंदर में लाइट यहां से पास होती है। जब ये लाइट पास होगी तो आप सबको पता है कि ये किस फॉर्म में चलेगी भाई, वेव फ्रंट की फॉर्म में चलेगी। ये वेव फ्रंट ऐसे बढ़ रहे हैं, ये वेव फ्रंट यहां बढ़ेगा, ये वेव फ्रंट यहां बढ़ेगा, और जब ये इस पॉइंट पर पहुंचेंगे तो आप सबको पता है कि each and every point on the wave front behave as a new source. तो जब ये यहां पर पहुंचेगा तो यहां पर एक नए सोर्स के रूप में काम करेगा, ये वेव फ्रंट यहां पहुंचेगा तो नए सोर्स के रूप में काम करेगा, और ये क्या करने वाला है, यहां पर एक नई फ्रीक्वेंसी को जनरेट कर देगा। और दूसरा पॉइंट जो आप लोगों को पता भी होगा, जब हमने हाइजन प्रिंसिपल के बारे में बात करी थी तो उन्होंने यही कहा था कि ये जो वेव फ्रंट बनेगा, अपना जो नया वेव फ्रंट बनाएगा ना, उसकी भी फ्रीक्वेंसी, वेवलेंथ और वेलोसिटी वो किसके इक्वल रहेगी, जो प्राइमरी सोर्स था वो हमारे पास में जनरेट कर रहा था। तो या क्या यहां पर जो नया वेव फ्रंट बना है उसकी भी हमारे पास में फ्रीक्वेंसी, वेलोसिटी और वेवलेंथ वो वही रहेंगे जो इसकी थी? बिल्कुल हाँ जी, इसका तो यही रहेगा। अब दूसरे की बात कर लेते हैं, दूसरा भी तो अपना वेव फ्रंट बना रहा होगा ना, क्योंकि ये नया प्राइमरी सोर्स बन गया तो अब ये क्या करेगा, ये भी अपना एक नया वेव फ्रंट बना रहा है, तो ये ऐसे वेव हमारी आगे की तरफ में मूव करती रहेगी। क्या हमने दो अलग अलग वेव फ्रंट, दो अलग अलग तरह की वेव बना ली है? अब इनका आप सबको पता है कि जब ये चलते हैं तो इनकी डायरेक्शन होती है, जो इनकी डायरेक्शन होती है perpendicular to the wave front होती है, ये परपेंडिकुलर कर दो भाई, ये इसकी डायरेक्शन होगी, और ये दूसरा जो वेव था वो उसकी डायरेक्शन ये होगी, यानी कि इसके साथ में परपेंडिकुलर आप लोग बना देंगे। तो यहां पर आप लोगों का दो सोर्सेज यहां से आपने डेवलप कर लिए। पहली कंडीशन तो ये होगी कि कोहेरेंट सोर्स मैंने बना लिया, तो कोहेरेंट सोर्स यहां पर आप इसके अंदर में आप लोग देखेंगे तो इसका जो वेव अगर मैं बनाऊं तो ये वेव कुछ इस तरह की बनेगी, ठीक है। दूसरे की वेव बनाऊं तो ये मेरे पास में कुछ इस तरह की बनेगी। कुछ लोग के दिमाग में होगा जी ये यहीं से क्यों शुरू हो रही है, यहां से भी तो शुरू हो सकती है, यहां से भी शुरू हो सकती है। बिल्कुल भाई करेंगे, उसको भी हम करेंगे, वो जब इंटरफेरेंस के बारे में बात करेंगे तो वहां पर आप लोगों को समझ में आएंगी। अभी मैंने आप लोगों को सिर्फ ये रिप्रेजेंट करके दिखाया कि इनकी फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ दोनों हमारे पास में सेम रहेंगी। ओके, दूसरा मेरे पास में तरीका क्या हो सकता है कि दो अलग वेव फ्रंट बनाने का, दूसरा मेरे पास में तरीका हो सकता है रिफ्लेक्शन का। देखिए रिफ्लेक्शन को हम कैसे यूज करेंगे इसके अंदर में, तो रिफ्लेक्शन का आप लोग देख सकते हैं कि मान लो मेरे पास में एक सोर्स है भाई, यहां पर मैंने एक सोर्स यूज कर लिया, ये मेरे पास में एक सोर्स हो गया, ठीक है, और यहां पर मैं इसके अंदर मैं स्क्रीन पर इसको देखना चाह रहा हूं। ओके, अब यहां पर आप लोग क्या करेंगे, यहां पर रख दो भाई एक बड़ा सारा ब्लॉक, ताकि ये लाइट जो है इस स्क्रीन के ऊपर में ना जाए, और यहां पर लगा दो एक रिफ्लेक्टर, एक मिरर लगा दो, यहां पर भी लगा दो एक मिरर, ये मिरर आप लोगों ने लगा दिया। अब लाइट क्या करेगी, यहां से लाइट जो है ये थोड़ा सा इस साइड में बढ़ा दो भाई इसको ना, या फिर इसको थोड़ा सा नीचे की साइड में हम कर देते हैं। चलो, एक लाइट रे ऑफ लाइट है वो यहां पर आएगी इसके पास में, यहां पर इस पॉइंट पर आएगी। यहां क्या करेगा ये मिरर क्या होगा, जिस एंगल से आई होगी उससे क्या करेगा ये उसी एंगल पर क्या करेगा, रिफ्लेक्ट बैक कर देगा, यानी कि ये रे मेरे पास में स्क्रीन पर यहां पर पहुंच गई है।
दूसरा क्या तरीका है, ये रे है यहां से हर तरफ में जा रही है ना भाई रे, तो जो हमारे पास में सोर्स है वहां तो हर साइड में जाती है, ये इस मिरर पे जाएगी और यहां से जिस एंगल पर इंसिडेंट हुई है आई से उसी एंगल पर रिफ्लेक्ट बैक कर देगी, यहां पर चली जाएगी। क्या मैंने सेम फ्रीक्वेंसी के दो सोर्सेज डेवलप कर दिए या नहीं कर दिए? क्या दोनों की सेम वेवलेंथ है या नहीं है? बिल्कुल है भाई, क्योंकि ये दोनों चीजें दोनों चीजें जो जहां से आ रही है वो कहां से आ रही है, सेम सोर्स से ही हमने उसका यूज करते हुए यूज किया, ठीक है। तो जब भी मैं आगे से कोहेरेंट सोर्सेज के बारे में बात करूंगा तो कोहेरेंट सोर्सेज दिमाग में आप लोग के यही आना चाहिए कि भाई दो कोहेरेंट सोर्स आ कहां से रहे हैं, तो वो दोनों कोहेरेंट सोर्स कहां से आएंगे। या तो मेरे पास में ये तरीका होगा कि डबल स्लिट मैं यहां पर यूज कर लूं, यही इन्हीं चीजों का जो आप लोग पढ़ते हैं ना कि जो आप लोगों ने दिमाग में इधर फोबिया बना हुआ है कि यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट पता नहीं क्या बड़ी चीज है, अरे भाई यही है वो, यहां से आधी सी नींव मैंने उसकी रख दी है, ठीक है। धीरे धीरे चीजें अब आगे चलेंगे ना, क्या इंटरफेरेंस होता है, कैसे उनका हम कंस्ट्रक्टिव कैसे हम डिस्ट्रक्टिव के बारे में बात करेंगे तो और आप लोगों को चीजें समझ में आनी शुरू हो जाएंगी, ठीक है। तो यहां तक आप लोगों को I hope ये समझ में आ गया होगा कैसे कैसे सोर्सेज को हम यूज करते हुए लेकर चलते हैं, ठीक है। चलो भाई अब नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि क्या मेरे पास में कंस्ट्रक्टिव और क्या मेरे पास में डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होते हैं भाई, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट आप कुछ लेना चाहें तो भाई ले सकते हैं, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट आप इसके अंदर में हेडिंग डालिएगा phase difference and path difference, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, अब जो पढ़ाने जा रहा हूं ना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है। अब यहां से आपके जो चार टॉपिक होंगे ना, कौन कौन से, एक पोलराइजेशन की बात करूंगा मैं, सॉरी पहला इंटरफेरेंस के बारे में बात करूंगा, दूसरा मैं पोलराइजेशन के बारे में बात करूंगा, डाइफ्रैक्शन के बारे में बात करूंगा और फिर न्यूटन रिंग्स के बारे में बात करेंगे। तो चारों की नींव अब रखी जा रही है। आप लोगों को अभी तक जो मैंने कहानी सुनाई है ना, ये आपके कंसेप्चुअल तरीके से थी, अब जो है वो न्यूमेरिकल बेसिस के लिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बनने वाली है। चलिए उसके बारे में देख लेते हैं कि क्या हमारे पास में सुपरपोजिशन होती है। ये सुपरपोजिशन आप लोगों ने समझ लिया, क्या मेरे पास में पाथ डिफरेंस होता है। भाई अभी तक आपको कहानी जो कुछ समझी या नहीं समझी है कोई फर्क नहीं पड़ता उस चीज से, लेकिन अब जो कहानी बताऊंगा ना आगे पंद्रह बीस मिनट जो कहानी चलने वाली है इसको अच्छे से पढ़ लेना दोस्त। ये नहीं पढ़ी ना तो समझ लो आपका वेव ऑप्टिक्स गया, ठीक है ना, वेव ऑप्टिक्स आपका गया। और हम यहां पर कोशिश करेंगे कि आपका वेव ऑप्टिक्स बिल्कुल आपको आए। चलो भाई बहुत अच्छी बात आप लोगों ने समझी कि क्या वेव फ्रंट होते हैं उसके बारे में डिस्कशन कर लिया, क्या हमारे पास में कंसिस्टेंट सोर्स होते हैं उसके बारे में डिस्कस कर लिया, क्या हमारे पास में कोहेरेंट सोर्स होते हैं उसके बारे में डिस्कस कर लिया। कोहेरेंट सोर्स पे मैं इतना एम्फेसिस क्यों डाला, क्योंकि आगे जितनी भी हमें है कोहेरेंट सोर्स का ही हमें यूज करके चलना होता है। ओके चलो अब बात कर लेते हैं कि पाथ डिफरेंस क्या होता है, ये बताओ पहले तो मेरे को, और पाथ डिफरेंस से हम कैसे डिफाइन करेंगे कि किस तरह का मेरे पास में कंस्ट्रक्टिव या फिर डिस्ट्रक्टिव। कंस्ट्रक्टिव का मतलब होता है जो आपने मैक्सिमा देखा था, जिसको मैक्सिमा के नाम से जानते हैं, या फिर आपने मिनिमा के नाम से जाना होगा डिस्ट्रक्टिव को लेकर। ओके तो भाई दो वेव मैं यहां पर कंसीडर कर रहा हूं, ये एक यहां पर मैंने इसको बना दिया है, कितनी वेव दें बताओ आप लोग। चलो इसके अंदर में छह दे देते हैं, एक दो और ये तीन। क्या यहां तक दिख रहा है आप लोगों को? एक बार देख, ठीक है कैमरे में देख लेते हैं भाई दिख रहा है नहीं दिख रहा आप लोगों को। अरे ये तो ग्रीन बिल्कुल नहीं दिख रहा आप लोगों को ना, चलो कोई नहीं, मैं इसको ब्लैक से बना देता हूं भाई <clears throat> क्योंकि इसी का खेल है सारा।
यहां पर मेरे पास में वेव एक, दो और ये तीन, तीन वेव हैं भाई ये मेरे पास में। थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो रहा तो आप थोड़ा सा उसको समझ लेना। दूसरा मैं यहां पर कंसीडर कर रहा हूं भाई, दूसरी वेव जो मैंने यहां पर कंसीडर करी है, पहला पहला मेरे पास में ये एज it is, क्योंकि मुझे कोहेरेंट सोर्स मिल रहे हैं ना, तो कोहेरेंट सोर्स मिलने की वजह से मैं इनको ज्यादा कोई भी फेज डिफरेंस इसके अंदर में इनिशियली नहीं दे रहा हूं। जो भी मेरे पास में फेज ऊपर वाले की आ रही है वही मेरे पास में नीचे वाले की आ रही है। चलो भाई एम्पलीट्यूड की भी हम सेम बात करेंगे, तो सेम एम्पलीट्यूड रहेगा। पहला ये एक, दो, तीन और चार, यहां पर वेव आ गई है। यहां पर मेरे पास में क्या रखी हुई है, मैंने एक स्क्रीन रखी हुई भाई, यहां पर मैंने एक स्क्रीन रखी हुई है, मेरे पास में स्क्रीन रखी हुई है। ओके भाई, अब देखो, अब यहां पर आप धीरे धीरे चीजों को समझेंगे, बहुत बेहतरीन तरीके से समझेंगे। यहां पर मेरे को डिफरेंस बताओ आप, कितना होगा फेज का, पाई होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब आप लोगों को पता है कि फेजर डायग्राम के अंदर में पढ़ते हैं तो एक साइकिल जब कंप्लीट होती है तो ये पाई का आता है, पाई डिफरेंस आता है। जब ये अगली साइकिल यहां से जारी होगी तो ये मुझे क्या बनाना पड़ेगा फेजर डायग्राम में, तो हमें ऐसे चलना पड़ता है। तो ये टोटल कितना हो गया, एक पूरा सर्किल कंप्लीट हो गया, यानी कि यहां पर मेरे पास में जो फेज आ रहा है that is to पाई। इसी तरह से यहां पर आएगा मेरे पास में थ्री पाई, यहां पर आएगा मेरे पास में फोर पाई, और यहां मेरे पास में आने वाला है six pi, sorry five pi, और लास्ट में मेरे पास में क्या आने वाला है, सिक्स पाई आने वाला है, ठीक है। पहली सिचुएशन यहां पर मैं लेके चल रहा हूं आप लोगों के साथ में। ओके, अब नीचे वाले की बात करो मेरे पास में, तो ये मेरे पास में पाई अगेन टू पाई, ये सेम जो ऊपर लिखे हैं भाई वो एज it is यहां पर रहने वाले, ठीक है। फिर भी आप लोग अगर नहीं समझ पा रहे तो मैं जल्दी से लिख देता हूं थ्री पाई, फोर, फाइव और ये सिक्स, यहां पर मैंने सिक्स पाई तक आप लोगों के साथ में लिख दिया भाई। चलो अब देखो, ये जब लाइट यहां पर पहुंच रही है, क्या इसका जो ट्रफ है, पहले तो ये बताओ क्या ये कंसिस्टेंट सोर्स है? जी हाँ, बिल्कुल कंसिस्टेंट सोर्स है, क्योंकि क्रस्ट के नीचे क्रस्ट आ रहा है, ट्रफ के नीचे ट्रफ आ रहा है। क्या ये कोहेरेंट सोर्स है? बिल्कुल जी कोहेरेंट सोर्स है, क्योंकि इनिशियली जो मेरे पास में अगर मैं बात कर रहा हूं तो ये भी जीरो से शुरू हो रहा है और ये भी मेरे पास में जीरो से शुरू हो रहा है, यानी कि दोनों के बीच में जो फेज डिफरेंस है वो जीरो है। यहां पर इस पॉइंट पर बताओ मेरे पास में पाई इसका फेज डिफरेंस है, इस पॉइंट पर इसका भी फेज डिफरेंस कितना पाई है, यहां पर भी टू पाई है, ये भी टू पाई है, और ये three pi, four pi, five pi, सभी के नीचे जीरो फेज डिफरेंस आ रहा है। चलो जी बहुत अच्छी बात। अब ये देखो इसके अंदर में पहला जो फेज डिफरेंस की बात कर रहा था मैं, तो अब दूसरे में बात कर लेता हूं इसके पाथ लेंथ को लेके। पहली मैं बात करूंगा पाथ लेंथ को लेके, थोड़ा सा इसको यहां कर लेते हैं भाई। ये मेरे पास में पाथ लेंथ के बारे में बात करूंगा और नीचे जो मैं बात करने वाला हूं आप लोगों के साथ में वो बात करूंगा फेज डिफरेंस को लेके। फेज डिफरेंस को लेके पहले केस के अंदर में मेरे को बताओ कि टोटल पाथ कितना वेव का, पहले केस के अंदर में total path of the wave कितना है, तो यहां पर आप लोग देख रहे हैं कि मेरे पास में एक एक वेवलेंथ, भाई एक जो वेव है पूरी चली, एक वेवलेंथ, दो वेवलेंथ, तीन वेवलेंथ, यानी कि टोटल जो उसके अंदर में आया तो टोटल मेरे पास में थ्री लैम्डा हो गया भाई। भाई जो उसकी लेंथ होती है वेव की उसी को तो मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं, तो थ्री लैम्डा आप लोगों ने लिख दिया। अब बताओ नीचे वाले की वेव की टोटल लेंथ बताओ मेरे को, तो एक, दो, तीन, तीन वेव हो गई है। अब मेरे को दोनों का डिफरेंस बताओ, दोनों के पाथ के अंदर में कितना डिफरेंस आया, तो आप लोगों ने कहा कि भाई यहां पर पाथ मेरा जीरो आ गया भाई, ठीक है, दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, जीरो आ गया।
अब दूसरे की मैं बात करता हूं यहां पर फेज को लेके, तो फेज मेरे को बताओ कि इसके अंदर में टोटल फेज कितनी थी, सिक्स पाई का। जब ये वेव यहां से चली थी और यहां पर पहुंची है तो इसके अंदर में कितना फेज का डिफरेंस आ रहा है, तो यहां पर आप कह रहे हैं जी इसका तो सिक्स पाई टोटल हो गया, जब ये वेव चलती चलती यहां पर पहुंची है, यानी कि फेज, ये तो समझ आता है ना कि फेज क्या होती है, फेज यानी कि कितनी बार वो हमारी साइकिल्स कंप्लीट करती जा रही है। टू पाई एफ के नाम से आपने एंगुलर वेलोसिटी को भी समझा होगा वहां से, तो कितना फेज यहां पर पहुंच रहा है, तो ये समझ में आया कि भाई जीरो से पाई यहां पर, फिर two pi, three pi, four pi, six, five pi और सिक्स पाई आ गया। तो दोनों के बीच में डिफरेंस बताओ, तो ये भी मेरे पास में सिक्स पाई और ये नीचे वाले का भी कितना हो गया सिक्स पाई, यानी कि जीरो आ गया। पहली कंडीशन, जब ये दोनों यहां पर मिल रहे हैं तो मुझे कैसा मिलने वाला है, यहां पर आप लोग को मिलने वाला ब्राइट मिलेगा भाई, ठीक है। ये मेरे पास में कैसा स्पॉट मिला, ब्राइट मिलेगा, क्योंकि ये भी जुड़ेगा, ये भी जुड़ेगा, और इंटेंसिटी का आप लोगों को फॉर्मूला मैंने बताया था कि intensity is equal to A one plus में ए टू है, इसका दोनों का होल स्क्वायर होता है, ठीक है। तो यहां पर आपको क्या मिला, ब्राइट मिला। अब मैं क्या करता हूं कि इसके अंदर में थोड़ा सा फेज डालते हैं, थोड़ा सा फेज डालते हैं, और फेज डालने के लिए मैं क्या करता हूं, इस वेव को यहां से नहीं, ये मैंने यहां से रब कर दिया, और ये थोड़ी देर के बाद में जब ये चल चुकी होगी उसके बाद में मैं इसको शुरू करवाता हूं, <clears throat> यहां से वेव को मैं शुरू करवाता हूं ताकि ये जो मेरे पास में फेज है वो एज it is ऐसे कैसे वेव जो है वो आगे की तरफ में मिलती रहे। अब मेरे को बताओ कि ये जो मेरी जो मेरे पास में वेव थी, अब इसका यहां पर फेज कितना रहा होगा इस पर्टिकुलर पॉइंट पर, तो आपने कहा जी यहां पर फेज था इसका जीरो, यहां पर कितना है पाई, यहां पर टू पाई, यहां पर थ्री पाई, और लास्ट में कितना आ गया फोर पाई आ गया, ठीक है। तो टोटल जो पहले इसकी वेवलेंथ कितनी होगी, पहले मेरे को ऊपर वाले की वेवलेंथ बताओ, तो आपने कहा जी ऊपर वाले की वेवलेंथ तो कितनी है, थ्री लैम्बडा है भाई, एक वेव, दो वेव, तीन वेव, तीन वेव मेरे पास में आ रही है, तो थ्री लैम्बडा आप लोगों ने बोल दिया। अब नीचे वाले की बात करो तो एक दो, यानी कि नीचे वाले का मेरे पास में वेवलेंथ आ गया टू लैम्बडा आ गया, और आप लोगों ने जब इसको कैलकुलेट किया then you will get the answer lambda, ठीक है। अब बताओ मेरे को, क्या इस केस के अंदर में मुझे ब्राइट मिलने वाली है या फिर मेरे को डार्क मिलने वाली है? यहां भी तो ब्राइट मिलेगी ना, क्योंकि क्रस्ट के नीचे क्रस्ट आ रहा है, ट्रफ के नीचे ट्रफ आ रहा है, सॉरी ट्रफ के नीचे ट्रफ और क्रस्ट के नीचे क्रस्ट आ रहा है, क्रस्ट आ रहा है, तो यहां भी आप लोगों को ब्राइट मिलने वाली है। यानी कि आप लोगों ने देखा कि जब मेरे पास में जीरो का फेज डिफरेंस था, जीरो का पाथ लेंथ था, जीरो का पाथ, ये लेंथ नहीं भाई डिफरेंस लिखो, पाथ डिफरेंस था, पाथ का मतलब वो दोनों कहां से शुरू हुई है, कितना उनके इनिशियली उनके अंदर में चेंज आ रहा है, इनिशियली कितनी दूरी के बाद में शुरू हो रही है। तो आपने देखा कि ये मेरे पास में लैम्बडा का आ गया, तो जीरो जब देखा तब भी मेरे पास में कंस्ट्रक्टिव था, और फिर आप लोगों ने यहां पे देखा लैम्बडा देखा तब भी आप लोगों ने देखा मेरे पास में कंस्ट्रक्टिव यानी कि ब्राइटनेस मिल रही है मेरे को, दोनों जुड़ रहे हैं आपस में, ठीक है। अब इसके फेज पर काम करते हैं, फेज की बताओ मेरे को टोटल फेज कितना बना जब ये यहां पर पहुंची फोर पाई पहुंची, और जब ये यहां पर ऊपर वाली वेव थी तो कितनी पहुंच रही थी, ये मेरे पास में पहुंच रही थी सिक्स पाई, और नीचे वाली पहुंची मेरे पास में फोर पाई। तो रिजल्ट बताओ मेरे को कितना आने वाला है इसका, then you will get the answer two pi आप लोग को यहां पर मिलेगा। बहुत अच्छी बात भाई आप लोगों ने समझी। अब मैं इस वेव को यहां से नहीं इस पॉइंट से शुरू करवाता हूं भाई, ठीक है, यहां से मैंने शुरू करवाया। अब मेरे को आप लोग बहुत अच्छे से बता सकते हैं कि नीचे वाले के अंदर में फेज डिफरेंस कितना रहा होगा। आपने कैलकुलेट किया, this is zero, पाई, और ये मेरे पास में कितना हो गया, टू पाई हो गया। पहले मैं पाथ लेंथ, पाथ डिफरेंस की बात करता हूं, तो पाथ डिफरेंस के अंदर में ऊपर वाले में कितना पाथ है, एक दो तीन, पाथ उसका टोटल वेव का कितना है पाथ, थ्री लैम्बडा, और नीचे वाले का कितना, केवल इतना ही चलाइए, तो इसका पार्ट कितना आ गया मेरे पास में lambda, then you will get the answer two lambda आप लोग को मिल गया, यहां से मिल गया तीन वैल्यू आप लोग के। फिर ऐसे मैं बढ़ता हुआ आगे कितना भी इसको लेकर चल सकता हूं, ठीक है। अब नीचे वाले की बात करते हैं इसके फेज डिफरेंस के बारे में। तो फेज बताओ मेरे को, जो ऊपर वाली वेव थी उसके अंदर में फेज कितना था, सिक्स पाई था। नीचे वाले वेव के अंदर में मेरे को बताओ कितना फेज डिफरेंस है भाई, यहां पे आपने देखा टू पाई मेरे पास में आ गया, ठीक है। तो टोटल बताओ मेरे पास में कितना आ गया, फोर पाई आ गया। क्या मैं कोई रिलेशन सेटअप कर सकता हूं? जब मेरे पास में इन सारे केसेस को हमने पढ़ा तो मेरे पास में हर टाइम पे ये मेरे को क्या मिल रहा है, एक ब्राइट स्पॉट मिल रहा है, ब्राइट स्पॉट मिल रहा है। तो ब्राइट स्पॉट का मतलब है कि दो एम्पलीट्यूड आपस में जुड़ रहे हैं, यानी कि कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं, वो एक दूसरे के ऊपर में ओवरलैप ओवरलैप हो रहे हैं। तो ऐसी चीजों को हम क्या बोलते हैं, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के नाम से जानते हैं हम लोग, ठीक है। तो ऐसी चीज को हम किस नाम से जानते हैं भाई, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के नाम से जानते हैं। तो ये तो यहाँ पर हम इसको जर्नलाइज करने की कोशिश करते हैं। थोड़ा सा कैमरे के अंदर में इशू आ गया था तो यहाँ पे स्टॉप करनी वीडियो। अब इसके अंदर में देखेंगे थोड़ा सा ग्रीन भी आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा, इंक इसके थोड़ी सी कम हो गई है, चलो कोई नहीं, मैं अब ग्रीन यूज नहीं करूंगा, अब ब्लू यूज कर लेंगे भाई, ठीक है। तो यहां पर अब इसको जर्नलाइज करने की कोशिश करते हैं। तो जर्नलाइज के अंदर में आप देख रहे हैं कि ये मेरे पास में जीरो बन रहा है, यहां पर अगर मैं कहूं तो ये वन आ रहा है, यहां पर मेरे पास में टू आ रहा है, और अब जब अगला देखेंगे तो आपको थ्री मिलेगा। ऐसे आपको कंटिन्यूसली थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे मिलते जाएंगे, यानी कि आपको एक इंटीजर वैल्यू मिलती जा रही है जीरो वन टू थ्री, इस तरह से आपको रियल नंबर, या फिर मैं बात करूं कि जीरो से शुरू होकर आगे तक जा रही है, ठीक है। तो इसके अंदर मैं जब पाथ डिफरेंस की बात करूं तो मैं पाथ डिफरेंस को जर्नलाइज कर सकता हूं भाई। अब इसको जनरलाइज करने के लिए क्या करेंगे, तो आप देख रहे हैं कि अगर मेरे पास में दो वेव्स एक दूसरे से इंटरफियर कर रही हैं, ये मतलब इंटरफियर का मतलब एक दूसरे को डिस्टर्ब करना, ठीक है ना। कोई दिमाग में आप लोग के ऐसे इंटरफेरेंस की कोई अलग इमेज बनी हुई हो तो उसको निकाल दो प्लीज, और आप लोग ये समझ लो कि दो वेव्स इंटरफियर करनी मतलब एक दूसरे को डिस्टर्ब कर रही है, एक दूसरे के मोशन को, एक दूसरे के एम्पलीट्यूड को क्या कर रही है, वो डिस्टर्ब कर रही है। तो डिस्टर्ब कर रही है तो यहां पर जो उसका पाथ डिफरेंस होगा, जब वो कंस्ट्रक्टिव बनेगा, यानी कि मेरे को एक ब्राइट स्पॉट जब देगा, या फिर मैं दूसरा वर्ड इसको बोलूं मैक्सिमा मेरे को देगा, ठीक है, तो वहां पर जो मेरे पास में मैक्सिमा बोल लो इसको, बहुत सारी बुक्स में मिलेगा आपको मैक्सिमा, या फिर आप बोलो कंस्ट्रक्टिव, या फिर जो आप लोग तीसरा वर्ड क्या यूज करते हैं इसके अंदर में मैक्सिमा कंस्ट्रक्टिव, ये आप यूज करेंगे इसके अंदर में। तो पाथ डिफरेंस जो आपका मिलने वाला है इसको मैं जर्नलाइज कर रहा हूं भाई एन लैम्डा, ठीक है, और वहां पर जो एन है उसकी वैल्यू आप लोग को मिलने वाले zero one two three up to so on, जहां तक भी आप जाएंगे तो आप लोग को हमेशा ये मिलना जाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है कि लैम्डा का हमेशा क्या रहेगा, मल्टीपल रहेगा, कौन सा, इंटीजर मल्टीपल। समझ में आई क्यों? क्योंकि एक वेव थी, इसको मैंने जब हटाया तो एक लैम्डा कम हो गया, इसको मैंने हटाया दूसरा लैम्डा कम हो गया, इसको हटाएंगे तीसरा लैम्डा कम हो जाएगा। यानी कि जब भी हम एक लैम्डा को कम करते जा रहे हैं तो वेव तो वैसे की वैसी रखी है ना, तो पाथ डिफरेंस यही तो बोलता है कि कितना पाथ के अंदर में डिफरेंस आ गया। आप लोगों ने वो कैलकुलेट भी करके देखा and you will get the answer कि पाथ डिफरेंस हमारे पास में एन पाई एन लैम्बडा होता है, ठीक है। अब दूसरा मैं इसके साथ में जनरलाइज करने की कोशिश करता हूं किसको, फेज डिफरेंस को। तो एक छोटी सी चीज और याद रखो कि एक लैम्बडा जब मेरे पास में पाथ डिफरेंस आ रहा है, एक लैम्बडा पाथ डिफरेंस मेरे पास में आ रहा है, तो फेज का कितना डिफरेंस आ रहा है भाई, वहां पर टू पाई का मेरे पास में फेज डिफरेंस आ रहा है। ये तो क्या, जब हमने एक लैम्बडा यहां से कम कर दिया तो उसके अंदर में पाथ डिफरेंस कितना आ रहा था, टू पाई हो रहा था। तो वही चीज मैंने लिखी यहां पर। चलो भाई इसको हम बात करते हैं कि पाथ लेंथ जो मेरे पास में फेज था, फेज डिफरेंस को मैं कैसे जर्नलाइज करूं। तो फेज डिफरेंस को आप देख रहे हैं कि ये जब आप लोग कैलकुलेट कर रहे हैं इसके अंदर में, तो ये मेरे पास में जीरो बना, ये मेरे पास में टू आ रहा है, ये मेरे पास में फोर आ रहा है, यानी कि टू का मल्टीपल आ रहा है ये भाई, जीरो टू फोर ऐसे सिक्स जाएगा, आगे जब हम करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, जब इसको हटा देंगे आप लोग तो सिक्स पाई और ये मेरे पास में जीरो, आगे की कोई वेव रही होगी उसके अंदर में तो सिक्स पाई जाएगा। तो आप कह सकते हैं कि ये मेरे पास में टू एन यानी कि इंटीजर और लैम्बडा, ये मेरे पास में टू एन लैम्बडा का मल्टीपल है। अगर ऐसा कोई केस बनता है तो मेरे पास में क्या बनेगी, मेरे पास में बनने वाली है भाई जीरो वन टू थ्री, ये मेरे पास में ये एन की वैल्यू रहेंगी। तो ऐसे केसेस के अंदर में हमेशा और हमेशा हमको क्या मिलने वाला है, मैक्सिमा या फिर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस आप लोग को मिलने वाला है। बात समझ आई कि क्या हमारे पास में फेज डिफरेंस होता है, क्या हमारे पास में पाथ डिफरेंस होता है। तो ये मैंने पूरी जो सिचुएशन आप लोगों के सामने लिखी है, ये पूरी मैक्सिमा या फिर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस को लेकर लिखी हुई है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो भाई जल्दी से, क्योंकि अब मैं आगे जो पढ़ाने जा रहा हूं वो आप लोगों का इसी से रिलेट रहेगा। और वहां पर हम देखेंगे किसके अंदर में, हम देखेंगे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। यहां तक आप लोग को चीजें क्लैरिटी के साथ में आ जानी चाहिए। चलो भाई इसकी भी अब सेम कहानी यहां से शुरू करता हूं मैं। अभी आप लोगों ने देखा ये पूरा ब्राइट मिल रहा था, क्यों ब्राइट मिल रहा था भाई? क्योंकि क्रस्ट के नीचे क्रस्ट आ रहा था और ट्रफ के नीचे ट्रफ आ रहा था। और ये सारी सिचुएशन यहां पर हमने डेवलप कैसे करी, हमने डेवलप करी जब हमारे पास में फेज डिफरेंस उसका कांस्टेंट था या फिर जीरो था, ठीक है ना। जहां से वेव शुरू हुई थी उसी को मैंने यहां पर लेके चला, ठीक है। और फिर मैं थोड़ी देर में क्या करता हूं, उसके अंदर फेज डिफरेंस डेवलप किया। अगर वहां पर फेज डिफरेंस मेरा एन लैम्बडा आ जाता है, कहां से जर्नलाइज किया, इस फॉर्मूले के थ्रू। ऐसे हमने इसको सोल्व आउट करते हुए देखा, वेव को हटाते हुए देखा, तो आप लोग को ये मिला। फिर हमने फेज डिफरेंस के बारे में बात करी, फेज डिफरेंस होता क्या है, तो ये एन लैम्बडा कर दिया क्या मैंने यहाँ पे, एन पाई करो भाई इसको ना, एन पाई यहां पर लिखो आप लोग, एन पाई आप लोगों के पास में आ जाएगा, ठीक है। इसको ठीक कर लेना भाई आप लोग। चले दूसरी वेव की मैं बात करता हूं। दूसरा जब मेरे पास में फॉर्मूला आएगा तो इसी को थोड़ा सा मॉडुलेट करते हुए चलते हैं। जो मेरे पास में वेव यहां से शुरू हो रही है, मान लो मैं इसको, ये मेरे पास में सेम वो चीजें रखेंगे क्योंकि मुझे कोहेरेंट सोर्स बनाना है। कोहेरेंट सोर्स का मतलब है कि वो दोनों का वेवलेंथ और दोनों की फ्रीक्वेंसी क्या रहनी चाहिए, सेम रहनी चाहिए। अब ये मेरे पास में वेव है भाई, यहां पर मैंने इसको एक स्क्रीन रखी हुई है, जो ये लास्ट वाला पॉइंट है ना, यहीं पर स्क्रीन रखी हुई है, थोड़ा सा इसको मैं आगे दिखा दिया, चलो कोई नहीं भाई, आप लोग समझ जाओ कि यहां पर मैं इसके स्क्रीन रखा हुआ हूं। अब जो वेव है दूसरी, वो मैंने यहां से शुरू करवाई, ये वेव ऐसे शुरू हुई और यहां से शुरू हुई ऐसे, ये यहां से शुरू होती है और यहां पर पहुंचती है भाई, ठीक है। अब मेरे को यहां पर फेज बताओ आप लोग, यहां पर फेज कितनी है इसकी। जब यहां से आप लोग देखेंगे तो इसका जो फेज रहा होगा that will be zero, मेरे पास में जीरो है, ठीक है। दूसरा केस इसके अंदर में मैं बात करूं, इस वेव को थोड़ा सा ना हम आगे से शुरू करते हैं, यहां पर हम इसको शुरू नहीं करते हैं और इस वेव को यहां से शुरू करते हैं भाई। थोड़ा सा इसके अंदर में इनिशियल ये कंडीशन थोड़ी मैं यहां पर इसको चेंज करना चाहूंगा। ये वेव यहां से कुछ नहीं शुरू हुई, मेरी वेव इस पर्टिकुलर पॉइंट से यहां पर शुरू हुई है, ठीक है। यहां पर फेज बताओ मेरे पास में कितना आया होगा, इसके अंदर में ये जीरो रहा होगा, यहां पर कितना आएगा, ये मेरे पास में आने वाला है टू, ये मेरे पास में पाई आएगा। यहां पर आप देखेंगे तो ये कितना आने वाला है, ये मेरे पास में टू पाई होगा, यहां पर थ्री पाई, ये मेरे पास में फोर पाई, और यहां पर आप देखेंगे तो कितना आ जाएगा मेरे पास में फाइव पाई आ जाएगा, ठीक है। सिचुएशन वही रही है, मैंने बस वेव के अंदर में इनिशियली थोड़ा सा क्या कर दिया, एक डिफरेंस दे दिया है, इनिशियली एक डिफरेंस दे दिया, जिसके कारण में क्या हुआ, इसका क्रस्ट, इसका क्रस्ट और इसका ट्रफ एक दूसरे के ऊपर में आ गए। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर में आप देख पा रहे हैं, मैं चाहूं तो यहां से भी शुरू कर सकता हूं, जहां से भी आपको बेटर लगे वहां से आप इसको शुरू कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा इसके अंदर में इनिशियली हमने एक फेज डिफरेंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया। चलिए अब यहां बताओ मेरे को कि इसके नीचे इसका क्रस्ट, क्रस्ट और नीचे उसका ट्रफ आ रहा है, तो मुझे क्या मिलेगा यहां पर, जब ये वेव का इतना हिस्सा यहां पर पहुंचेगा मेरे पास में, ये देखो ऐसे टाइम के साथ में आगे चल रही है, ऐसे आगे टाइम के साथ में चल रही है। मैंने बताया था ना कि दो तरीके से हम ले सकते हैं, या तो हम पोजीशन को कांस्टेंट कर दें या फिर हम टाइम को कांस्टेंट कर दें। टाइम को कांस्टेंट करने का तरीका है कि हम उसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं तो उसका एनालिसिस करते हैं। जब हम उसकी पोजीशन को फिक्स कर देते हैं, ये पोजीशन फिक्स है, ये वेव ऐसे आगे की तरफ में मूव कर रही होगी, ये वेव भी आगे की तरफ में मूव कर रही होगी, ये इस पॉइंट पर जाकर मिल रही है तो मैं उसको ऑब्जर्व कर रहा हूं। जब यहां पर ये पहुंचेंगे तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पर मुझे इसका ट्रफ मिल रहा है और इसका मुझे क्रस्ट मिल रहा है, तो यहां पर क्या मिलने वाला है मेरे को, ब्राइट मिलेगा डार्क मिलेगा, यहां पर मुझे मिलेगा डार्क स्पॉट। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि इनका एम्पलीट्यूड आपस में क्या हो जाना है भाई, इन दोनों का एम्पलीट्यूड आपस में माइनस हो जाना है। ये अगर मेरे पास में ए माइनस ए है तो इसका प्लस ए रहा होगा, तो प्लस ए और माइनस ए क्या हो जाएंगे, इसके जीरो हो जाएंगे। और इंटेंसिटी आपको सबको पता है कि इंटेंसिटी होती है ए वन प्लस में ए टू का स्क्वायर और इस पूरे का होल स्क्वायर आप लोगों को मिलने वाले, ठीक है। ये आप लोग इंटेंसिटी का फॉर्मूला पढ़ चुके हैं, तो ये इंटेंसिटी मेरे पास में आ गई। चलिए भाई और देखते हैं इसके अंदर में अब क्या क्या सिचुएशन क्रिएट करते हैं। अब पहली बात करूं मैं इसके पाथ डिफरेंस को लेकर मैं बात कर लेता हूं आप लोगों से। पहले के अंदर मैं बताऊं मेरे को पाथ डिफरेंस कितना आ रहा है भाई, टोटल कितनी थी मेरी पहले की वेवलेंथ, पहले की वेवलेंथ आप कैलकुलेट करो तो आप लोग को दिख रहा है कि ये जो वेवलेंथ है एक दो तीन, यानी कि टोटल वेवलेंथ उसकी कितनी रही है, थ्री लैम्डा रही है, जो पिछली सिचुएशन थी वही थी। अब इसके अंदर मैं बताऊं वेवलेंथ कितनी है, एक क्रस्ट एक ट्रफ एक वेवलेंथ, एक क्रस्ट एक ट्रफ दो वेवलेंथ, और ये मेरे पास में एक और आ गया, ठीक है ना। तो कितना हुआ ये लैम्डा बाई टू आया ना इसका, तो उसका हाफ पोर्शन आया मेरे पास में। तो आपने कहा कि ये मेरे पास में आई है कितनी, one two and two and half, तो यहां पर आप लोगों ने लिखा ये मेरे पास में टू पॉइंट फाइव लैम्डा आ गया, यानी कि मैं लिख सकता हूं इसको हाफ लैम्डा लिख सकता हूं, वही सिचुएशन लिखिए, जो पॉइंट फाइव आएगा उसको वन बाई टू लिख सकता हूं मैं, ठीक है। तो अब दूसरी सिचुएशन मैं इसके किसके बारे में, फेज डिफरेंस के बारे में बात करना चाहूंगा। तो फेज डिफरेंस मेरे को बताओ, जब वेव यहां पर पहुंची है तो उसका फेज कितना है भाई, उसका फाइव है, क्योंकि वन टू थ्री फोर फाइव। और ऊपर वाले का बताओ, तो ऊपर वाले का आप लोगों ने फेज बताया कि ऊपर वाले की वेव का जो फेज था वो मेरे पास में सिक्स पाई आ रहा है, तो यहां पर आप लोगों ने लिखा सिक्स पाई, और नीचे वाली वेव का था कितना मेरे पास में, ये आ रहा है मेरे पास में फाइव पाई, तो आप लोग इसको माइनस करेंगे and you will get the answer pi आप लोग को मिला भाई, यहां से पाई मिला मेरे को।
ठीक है। दूसरा मैं इसके अंदर में, इसके एक सिचुएशन आप दूसरी क्या करता हूं, इस वेव का एक पूरा वेव पार्ट है वो मैं यहां से इसको खत्म करता हूं और इसके अंदर में अगेन एक इस वेव को यहां से शुरू करवा देते हैं, इस वेव को यहां से शुरू करवाओ। तो अब बताओ मेरे को इनिशियली जब कंडीशन थी इसके अंदर में, तो ये मेरे पास में अब क्या बन गया, पाई बन गया, ये मेरे पास में टू पाई, ये मेरे पास में थ्री पाई और ये मेरे पास में फोर पाई, ठीक है। ये मेरे पास में पाई जीरो, पाई टू पाई और ये मेरे पास में थ्री पाई बन गया, ठीक है। अब पाथ डिफरेंस की बात करो तो पाथ डिफरेंस कितना आने वाला भाई इसके अंदर में, पहले वाली वेव के अंदर में टोटल पाथ लेंथ है भाई थ्री पाई, नीचे वाले वेव की बात करो तो टोटल कितना है एक, और ये मेरे पास में 1.5, यानी कि मैं इसको लिख सकता हूं 1.5 आ गया। तो इसको जब आप सोल्व करेंगे तो कितना आ रहा है आप लोगों के पास में, जब आप इसको सोल्व करेंगे तो ये आपका आएगा थ्री बाई टू पाई आ रहा है मेरे पास, यही तो आ रहा है, थ्री बाई टू पाई आएगा मेरे पास में, क्योंकि 1.5 बचेगा तो 1.5 को मैंने जब ये हटेगा जीरो तो आप लोगों ने लिखा थ्री बाई टू आप लोगों ने लिख दिया, तो वही मैंने चीज यहां पर लिखी है, ठीक है। अब इसके फेज डिफरेंस की बात करो तो फेज डिफरेंस इनिशियली कितना था भाई, सिक्स पाई था। कब, जब ये इस पॉइंट पर पहुंच रहे हैं भाई, जिस पॉइंट पर पहुंच रही होती है उस पॉइंट पर मुझे फेज कैलकुलेट करना होता है उसका। तो यहां पर आप लोगों ने सिक्स पाई बोल दिया और यहां पर इसका कितना पहुंचा, थ्री पाई पहुंचा, तो सिक्स पाई माइनस में थ्री पाई आप लोगों ने लिखा, तो आप लोग को कितना मिला, थ्री पाई मिला। बहुत अच्छी बात। अब मैं क्या करता हूं, इस वेव को अगेन एक और यहां से डिवाइड कर इसको हटा देता हूं। तो पहले वाले के अंदर पाथ लेंथ कितनी थी मेरे पास में, थ्री लैम्बडा। नीचे वाले की बात करेंगे तो मेरे पास में पॉइंट फाइव लैम्बडा आप लोग को मिलने वाली है, ये तो मिलेगी। और ये टोटल आप लोग के पास में कितना बचा, ये आप लोग के पास में बचा 4.5 लैम्बडा, जिसको आप क्या लिख सकते हैं 45 divided by 10 and it will become कितना हो गया मेरे पास में, 5 से आप करेंगे तो ये आप लोग के पास में कितना आने वाला है, इसको कैलकुलेट करो तो फाइव और ये नाइन, नाइन बाई टू आप लोग को यहाँ पर नाइन बाई टू लैम्बडा आप लोग को यहाँ पर मिलने वाला है भैया, ठीक है। ठीक है, तो आप लोग अरे थोड़ा सा यहाँ पर इसको चेंज करो यार, थोड़ा ध्यान मेरा भी हट गया। यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि ये थ्री माइनस टू करेंगे तो टू पॉइंट फाइव लैम्बडा आने वाला भाई, ठीक है ना। यहाँ पर हमने फोर्टी फाइव लिख दिया इसका, फ्लो फ्लो में इतना आगे चले गए हम इसको कि पता ही नहीं चला कि कुछ चीजें हमने गलत लिख दी। ट्वेंटी फोर बाई टेन आप लोग करेंगे तो आप लोग को क्या मिलेगा, फाइव बाई टू लैम्बडा आप लोग को मिलने वाला भाई, ठीक है। और यहाँ पर आप इसके इसके फेज के बारे में बात करेंगे तो फेज की जब देखेंगे तो टोटल मेरे पास में कितना है, सिक्स पाई हो गया ये। और नीचे आप लोग इसके अंदर में देखेंगे तो आप लोग कितना मिलने वाला है, यहाँ पर जीरो और ये मेरे पास में पाई फेज आप लोग को मिलने वाला है। तो आप लोग के पास में आया पाई फेज आ गया, यानी आप लोग को मिला फाइव पाई आप लोग को मिल गया भाई, ठीक है। अब देखो कुछ हम इसको जनरलाइज कर सकते हैं, बिल्कुल भाई मैं इसको जनरलाइज करने की कोशिश करता हूं। इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको मैं लिख सकता हूं five by two lambda, five by two lambda इसको लिख सकता हूं मैं, ठीक है। अब पाथ डिफरेंस को जब मैं जनरलाइज करता हूं तो आपको दिख रहा है कुछ सीक्वेंस कि लैम्बडा बाई टू का मल्टीपल है, ये भी लैम्बडा बाई टू का मल्टीपल है, ये भी लैम्बडा बाई टू का मल्टीपल है, लेकिन कौन सा मल्टीपल है, यहां पर देखो कि ये ओड मल्टीपल आ रहा है वन थ्री फाइव। तो ओड मल्टीपल निकालने का आपको तरीका पता होगा, जब किसी चीज को जनरलाइज करते हैं तो एक फॉर्मूला आपने स्कूल टाइम पे पढ़ा होगा टू एन प्लस वन। जब एन की वैल्यू वन टू थ्री ऐसे पुट करते चलोगे तो आपको क्या मिलेगा, जब जीरो पुट करोगे तो आपको क्या मिलेगा, वन मिलेगा। जब इसके अंदर में वन पुट करोगे तो आपको क्या मिलेगा, ये थ्री मिलेगा। टू पुट करोगे तो आपको क्या मिलने वाला है, फाइव मिलने वाला है। तो ऐसे हमारी सीक्वेंस क्या होगी, इसी फॉर्म में चलती रहेगी, ठीक है। तो यहां पे मैं इसको जनरलाइज कर सकता हूं कि इस केस के अंदर में पाथ डिफरेंस अगर मेरा टू एन प्लस वन, ध्यान से सुनना इस पॉइंट को, two n plus one lambda by two अगर आता है तो मेरे पास में किस तरह का बनेगा, ये मेरे पास में बनने वाला है मिनिमा बनेगा, और ये बनेगा मेरे पास में डिस्ट्रक्टिव, यानी कि मिनिमा या फिर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस जब भी होगा तो आप लोग ये मान लेंगे कि मेरे पास में पाथ डिफरेंस होगा वो हमेशा रहने वाला है टू एन प्लस में वन लैम्डा, और जो एन की वैल्यू होगी वो एन चलेगा हमेशा जीरो वन टू थ्री इस तरह से चलेगा, ठीक है। अब मैं बात करूं फेज डिफरेंस को लेके, तो फेज डिफरेंस में आपको कुछ दिख रहा है भाई, सेम वो चीज यहां पर भी आप लोग देख पा रहे हैं कि ये भी हमारे पास में ओड मल्टीपल चल रहा है, वन थ्री फाइव इस तरह से चल रहा है। तो इसको भी तो आप लिख सकते हैं कि टू एन प्लस में वन, सेम वही चीज ऊपर वाली, और किसका मल्टीपल हो गया है मेरे पास में पाई का मल्टीपल हो गया, और ये मेरे पास में n is equal to zero one two three ऐसे आप सोन चलते रहेंगे, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो भाई जल्दी से। तो अब मैं यहां पर चीज बताने चाह रहा हूं वो ये चीज बता रहा हूं कि जब हमने मैक्सिमा और मिना के, मिनिमा के अंदर में बात करी थी तो मैक्सिमा, इसको समराइज कर रहा हूं जल्दी से, मैक्सिमा और मिनिमा के अंदर में आप लोगों ने देखा था कि जो पाथ डिफरेंस था, पाथ डिफरेंस जो बन रहा था वहां पर क्या था, और फेज डिफरेंस था वो आप लोगों का यहां पर क्या बन रहा था। तो इसके अंदर में क्या आ रहा था भाई जल्दी से बताओ मेरे को। जब फेज डिफरेंस के अंदर में बात करी थी तो फेज डिफरेंस आपका आ रहा था टू एन पाई आ रहा था, तो यहां पर आप लोगों ने लिख दिया कि फेज डिफरेंस मेरे पास में टू एन पाई आ रहा है। और जब हम इसके पाथ डिफरेंस की बात कर रहे थे, मेरे पास में पाथ डिफरेंस है भैया, तो पाथ डिफरेंस उसका कितना आ रहा था, ये आपके पास में एन लैम्डा आ रहा था, ठीक है। तो आप या इस पॉइंट को, ये दो पॉइंट थे, इन्हीं को आप लोगों को आगे याद करना है कि जब भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाएगा तो मैक्सिमा कब बना, मिनिमा कब बना, ठीक है, वेवलेंथ आप लोगों को दे दी जाएगी, तो इन्हीं के साथ में हमें अप्रोच करते हुए आगे क्वेश्चंस को बढ़ना पड़ेगा। जब हम यंग डबल स्लिट के बारे में डिस्कस करेंगे तो इन्हीं चीजों को मैं बार बार वहां पर यूज करने वाला हूं, ठीक है। तो ये भाई पूरा मेरा इंटरफेरेंस को लेकर आज का यूनिट था, तो यहां तक आप लोग इसको पढ़िएगा, जो भी आप लोगों को पढ़ाई गई है। ये मेन सिचुएशन थी, कहां से आई आती है ये बुक्स के अंदर में आप पढ़ते हैं तो आपको समझ में नहीं आती है, क्यों नहीं आती, क्योंकि आप लोगों ने ये मैथमेटिकल जो आपने ग्राफिकल अप्रोच थी ये कहीं पर नहीं सीखी थी। अब आप लोगों को आई होप समझ में आ गई होंगी कि कहां से ये रिजल्ट हमारे पास में निकल कर आते हैं, ठीक है। इतना ही आप लोगों को ध्यान रखना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर में, जिसके अंदर में यंग डबल स्लिट्स एक्सपेरिमेंट के बारे में बात करेंगे, इसके नेक्स्ट हमारी जो क्लास आने वाली है, ठीक है। Thank you so much.